नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel SUCHNA KENDRA पर तमाम शिक्षकों एवं दर्शकों का पुनः स्वागत है। दोस्तों, हाई कोर्ट से एक बड़ी खबर आ रही है कि बीएड में डिप्लोमा छात्रों को हाई कोर्ट से राहत मिल गई। 4000 से ज़्यादा परीक्षार्थियों को परीक्षा देने की मिली अनुमति। निजी बीएड कॉलेजों में पढ़ाई पूरी कर परीक्षा का इंतजार कर रहे दर्जनों छात्रों का गुरुवार को पटना हाई कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। हाई कोर्ट को की दो डबल बेंच खंड ने शर्त 2016-18 के डिप्लोमा इन एजुकेशन डीएलएड के छात्रों को परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दे दी है। वे ये निजी बीएड कॉलेज के छात्र हैं। इन छात्रों को राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटी से एनसीओ मिला हुआ था, लेकिन इस पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने आपत्ति की थी। परीक्षा समिति ने शर्त 2014-16 तक ही बीएड कॉलेज को परीक्षा लेने की अनुमति दी थी। फुलवारी शरीफ स्थित Sattar memorial college of education सहित 20 बीएड कॉलेज की ओर से याचिका दायर की गई थी। न्यायाधीश ज्योति शरण एवं न्यायाधीश अरविंद श्रीवास्तव की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई की। इनकी ओर से वरीय अधिवक्ता पी के सारी एवं शाही एवं निरंजन कुमार का कहना था कि सारी प्रक्रिया पूरी करने के बाद भी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति निजी कॉलेजों को मान्यता नहीं दे रही है, जिस कारण दर्जनों छात्रों का भविष्य अंधकारमय हो गया है। कोर्ट का फैसला आने के बाद छात्र खुश हैं। उनका कहना है कि विवाद के कारण भविष्य अंधकारमय हो गया था, लेकिन कोर्ट का आदेश आने के बाद उन्हें बड़ी राहत महसूस हो रही है। निजी कॉलेज के 4000 छात्र थे प्रभावित। मालूम हो कि इंटर के रिजल्ट के आधार पर इन कॉलेजों में छात्रों का नामांकन होता है। वे डिप्लोमा कोर्स कर शिक्षक बनते हैं। मामले की सुनवाई में अदालत को बताया गया कि इसमें करीब 4000 छात्र प्रभावित हैं। इनकी ट्रेनिंग पूरी हो गई है, लेकिन परीक्षा नहीं ली गई। अकेले सत्तार मेमोरियल कॉलेज के 100 छात्र परीक्षा के इंतजार में हैं।